Target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में विद्यार्थी जीवन से संबंधित कौन कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती है। चलिए शुरू करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। आज काफी सारी सूचना है। UPPSC 2 माह में शुरू होगी भर्ती। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग 2 महीने में 3055 पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। विभिन्न विभागों के इन पदों के लिए मई और जून में भर्ती विज्ञापन जारी होने के साथ ही आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। यही सूचना अन्य समाचार पत्रों में भी अलग अलग तरीके से दी गई है। ये पूरी बात यहाँ पर लिखी हुई है और लिखा है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग UPPSC अगले 2 माह में 3055 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। ये पद विभिन्न विभागों के हैं और आयोग मई एवं जून में इन सभी पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी करेगा। इसके साथ ही आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। और सिर्फ यही नहीं, UPPSC 31 मार्च 2023 तक 5103 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर चुका है और इन पदों पर चयन की प्रक्रिया चल रही है। ऐसे में आयोग एक वर्ष के दौरान कम से कम 8158 पदों पर भर्ती करने जा रहा है। यानी कि लोक सेवा आयोग अपना पूरा विवरण दिया है कि पिछले साल हमने कितनी भर्तियां करी और अगले साल नए वित्त वर्ष में हम कितनी भर्तियां करने जा रहे हैं। आगे यहाँ पर लिखा हुआ है कि जून के बाद कई विज्ञापन भी जारी होंगे। याद रखिएगा, जून के बाद सो आने वाले दिनों में आयोग 10,000 से अधिक बेरोजगारों को नौकरी देने जा रहा है। आयोग का पिछले वर्ष का प्रदर्शन काफी अच्छा रहा है। 1 अप्रैल 2022 से लेकर के 31 मार्च 2023 तक आयोग ने 13,110 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया और इनमें से 12,236 पदों पर चयन की प्रक्रिया पूरी कर ली। इनमें लिखित परीक्षाओं से होने वाली भर्तियों के साथ सीधी भर्तियां भी शामिल हैं। आयोग ने 2022-23 के कैलेंडर में 21 परीक्षाओं को शामिल किया था और 22 परीक्षाएं करा ली। तो स्पष्ट रूप से ये तो नहीं बताया गया है कि इसमें कौन कौन सी भर्तियां हैं, लेकिन ये जरूर बताया है कि आने वाले 2 महीनों में ज़्यादा भर्ती होंगी। तो हो सकता है कि आपकी जो भर्तियां हैं वो RO, ARO, APS इत्यादि हों। लोक सेवा आयोग की एक और सूचना है, अभ्यर्थन वापसी को UPPSC ने 4 तक मांगा समय। LT grade की बात हो रही है, डेट बढ़ा दी गई है। जो विद्यार्थी अपना अभ्यर्थन वापस लेना चाहते हो तो अपना अभ्यर्थन वापस ले सकते हैं। और यहाँ पर फिर से ईमेल बताई गई है, इस ईमेल पर वो अपना एप्लीकेशन भेज। लोक सेवा आयोग के बारे में जो चेयरमैन है उनका यहाँ पर बयान भी छपा हुआ है और ये भी यहाँ पर बताया गया है कि कौन कौन सी भर्तियाँ फंसी हुई हैं। लिखा है, आयोग सूत्रों की माने तो शैक्षिक योग्यता की समकक्षता विवाद के कारण तमाम पदों पर चयन की प्रक्रिया शुरू नहीं हो पा रही है। अपर निजी सचिव भर्ती, राजकीय विद्यालयों में LT grade सहायक अध्यापक भर्ती, समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी भर्ती, कृषि सेवा आदि भर्तियों की शैक्षिक योग्यता की समकक्षता निर्धारण के लिए पत्राचार किया जा रहा है। आयोग के अध्यक्ष संजय श्रीनेत का यह कहना है कि भर्तियों में विवाद कम करने के लिए अब विज्ञापन के साथ ही संबंधित विभाग की नियमावली का भी जिक्र किया जाएगा। इससे विज्ञापन और नियमावली में अंतर होने के कारण होने वाले मुकदमों और भर्तियों में देरी को कम किया जा सके। अगली सूचना है नए आयोग की और लंबित भर्तियों की, खासतौर से असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की। लिखा, सरकार बताए आयोग के खाली पद भरेगी या वैकल्पिक व्यवस्था करेगी। किस तरीके से ये जो लंबित भर्तियां हैं वो पूरी होंगी, क्योंकि उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग में ना तो चेयरमैन है और ना ही पूरे सदस्य हैं। यहाँ पर लिखा कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने राज्य सरकार से पूछा है कि उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग के खाली पदों को भरेगी या कोई वैकल्पिक व्यवस्था करेगी। 907 सहायक प्रोफेसर पद की भर्ती मामले में सुनवाई के दौरान यह आदेश न्यायमूर्ति अजीत कुमार ने दिया है। अगली सुनवाई 2 मई को होगी। महेंद्र सिंह व 3 अन्य की याचिका पर उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग और राज्य सरकार की ओर से कहा गया है कि आयोग के अध्यक्ष और एक सदस्य का पद खाली है। कोरम न पूरा होने के कारण चयन प्रक्रिया पूरी नहीं हो पा रही है। सरकार इस दिशा में कार्य कर रही है। वहीं याचिका यह कहना है कि आयोग की नियमावली 1983 के अनुसार आयोग के 2 सदस्यों से कोरम पूरा माना जाएगा और खंड 4 के अनुसार चेयरमैन की अनुपस्थिति में वरिष्ठ सदस्य द्वारा बैठक की अध्यक्षता करने की व्यवस्था है। तो ये सब बातें तो यहाँ पर दलीलें छात्रों के द्वारा दी जा रही हैं कि अगर सरकार चाहे तो ये भर्तियाँ कर सकती हैं। और लेकिन ये सभी को पता है कि ये देरी क्यों हो रही है। देरी का कारण यहाँ बगल में लिखा है, सरकार नए आयोग के गठन की तैयारी कर रही है। आदित्यनाथ की अध्यक्षता में पिछले दिनों यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन को लेकर के बैठक हो चुकी है। इसमें बेसिक, माध्यमिक, उच्च प्राविधिक शिक्षा, मदरसों व अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थाओं में शिक्षकों की भर्ती इसी आयोग से करने का प्रस्ताव किया गया है। संस्कृत कॉलेजों व पॉलिटेक्निक संस्थाओं की भर्ती भी इसी आयोग से होगी। सीएम के निर्देश पर आयोग के गठन की कार्रवाई शासन स्तर पर चल रही है। तो देखते हैं सरकार क्या जवाब देती है। कस्तूरबा गांधी विद्यालयों में अब सिर्फ महिला शिक्षक कर्मचारी ही होंगे, जितने पुरुष कर्मचारी हैं इनको हटा दिया जाएगा। इसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी गई है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि इसके पूर्व में भी बड़ी संख्या में पुरुष शिक्षकों को हटाया गया था। आगे यहाँ पर लिखा, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालयों में सुरक्षा को लेकर के सिर्फ महिला शिक्षक व शिक्षणेतर कर्मचारियों की तैनाती की जाए। इसी क्रम में बेसिक शिक्षा के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार ने सभी जिलाधिकारियों को निर्देश दिए हैं और उन्होंने कहा कि नए सत्र में इन विद्यालयों में केवल महिला कर्मचारियों का ही नवीनीकरण व खाली पदों पर महिला अभ्यर्थियों का चयन किया जाए। तो यहाँ पर ज़्यादातर जो शिक्षक होते हैं वो संविदा कर्मी होते हैं और तो जो पुरुष शिक्षक हैं उनके नवीनीकरण को रोकने की बात की। विधानसभा भर्ती, विधान परिषद भर्ती को लेकर के 2 दिन पहले हाईकोर्ट ने एक आदेश दिया था। उसके बारे में यहाँ पर सूचना लिखी हुई है कि जब पत्रकारों ने पूछा विधानसभा के अध्यक्ष से और विधानसभा के सचिव से, तो उन्होंने क्या जवाब दिया कि वो क्या करेंगे। भर्ती UPSSSC से करवाने के लिए कहा गया था और उसके बारे में यहाँ पर लिखा हुआ कि कोर्ट ने बुधवार को विधान परिषद और विधानसभा की समूह गा की भर्तियां अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से कराने का आदेश दिया है। इसके लिए भर्ती नियमों में 3 महीने में संशोधन की समय सीमा भी तय कर दी है। विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना का कहना है कि उच्च न्यायालय के आदेश का अध्ययन और विधिक परीक्षण कराने के बाद ही कुछ कह सकते हैं। वहीं पर परिषद के प्रमुख सचिव राजेश सिंह का कहना है कि उच्च न्यायालय के आदेश का पालन करेंगे। तो पुरानी भर्ती में जमकर के भ्रष्टाचार हुआ था, ये 99 पदों पर भर्ती आई थी और ये विद्यार्थी कोर्ट चले गए थे, तो कोर्ट ने रद्द तो नहीं किया लेकिन ये आदेश दिया है कि अब अगली बार से जो भर्ती होगी वो किसी अन्य आयोग से होनी चाहिए। अगली सूचना CTET की है। CTET का नोटिफिकेशन कल जारी हो गया। फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व, यानी कि जो पहले रजिस्ट्रेशन करवाएगा उसको पहले परीक्षा केंद्र दिया जाएगा, नहीं तो फिर दूर का परीक्षा केंद्र मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड CBSE ने CTET जुलाई 2023 की रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया शुरू कर दी है। जो उम्मीदवार केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा के जुलाई सत्र में शामिल होना चाहते हैं वे CBSE CTET की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर के आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट 26 मई। अगली सूचना SSC की है। 36,012 पदों पर होगी CGL 2022 भर्ती। पदों की संख्या कम कर दी गई है। फिर से पदों का जो विवरण है वो जारी किया गया है SSC के द्वारा। CGL भर्ती जो चल रही है, लिखा है कि कर्मचारी चयन आयोग कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल अब 2022 अब 36,012 पदों पर होगी। SSC की ओर से इसी साल फरवरी के पहले सप्ताह में संभावित पदों की संख्या 37,409 जारी की गई थी। फिर भी जो पदों की संख्या है वो भी बहुत ज़्यादा है। इतने पदों पर भर्ती काफ़ी दिन से आपको देखने को नहीं मिली होगी, लेकिन बुधवार को जारी रिक्तियों की अंतिम संख्या घटकर के 36,012 हो गई है। पूर्व की तुलना में 1,397 पद कम हो गए हैं। SSC के इतिहास में पहले कभी भी CGL में इतने अधिक पदों पर भर्ती नहीं हुई है। इसकी टीयर 2 की परीक्षा 2 से 7 मार्च तक कराई जा चुकी है और सफल अभ्यर्थियों से 5 मई तक विकल्प भी भरे गए हैं। वहीं पर CHSL 2021 का परिणाम भी जारी किया गया, जिसके बारे में मैंने कल देर शाम को वीडियो बनाया था। लिखा है कि CHSL 10+2 2021 का अंतिम परिणाम कल जारी कर दिया गया। 5,998 छात्र इसमें सफल पाए गए हैं। MTS भर्ती परीक्षा में शामिल होंगे 19 लाख विद्यार्थी। कर्मचारी चयन आयोग की मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल और हवलदार CBIC एवं CBN 2022 की परीक्षा में 19 लाख विद्यार्थी शामिल होंगे, जिसमें से यूपी और बिहार में ही 1,90,139 विद्यार्थी शामिल होंगे। पदों की संख्या की बात करें तो इस भर्ती में कुल 12,523 पद हैं। तो वहीं पर SSC ने 3 परीक्षाओं की परीक्षा तिथि भी कल जारी कर दी है। एक छोटा सा एग्जाम कैलेंडर कल SSC ने जारी किया है और ये बताया है कि combined higher secondary level CHSL 2023 की परीक्षा 2 से 22 अगस्त तक होगी और भर्ती का विज्ञापन 9 मई 2023 को संभावित है। वहीं पर मल्टीटास्किंग स्टाफ नॉन टेक्निकल हवलदार परीक्षा 1 से लेकर के 29 सितंबर तक होगी। विज्ञापन 14 जून को आ सकता है। और सेंट्रल आर्म्ड पुलिस बल CAPF और दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर भर्ती 2023 की परीक्षा 3 से 6 अक्टूबर तक होगी। विज्ञापन 20 जुलाई को आ सकता है। अगली सूचना है CAPF SI की द्वितीय परीक्षा 2 मई को होगी, उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दी। तो ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपके काम का हो, आपको अच्छा लगा तो लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।